हेलो भाई लोग, HemNiks Gaming चैनल में आप सबका स्वागत है। और भाई यहाँ देख सकते हैं free fire का मेंटेनेंस आ चुका है और इसमें बहुत सारे भाई अपडेट लाया है free fire. तो चलिए एक एक करके उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो भाई क्लैश स्क्वाड का नया सीजन आने वाला है, नया सीजन है सिक्स, और साथ में एम फाइव हंड्रेड का भाई एक सीजन रिवार्ड मिलेगा। या तो आप गोल्ड थ्री या फिर उससे ऊपर वाले रैंक में भी जाएँ तो ये आपको रिवार्ड मिलेगा गोल्डन एम फाइव हंड्रेड, जो कि क्लैश स्क्वाड का बात हो गई है। अब जो है भाई डायनेमिक स्टोर की बात करते हैं। तो भाई डायनेमिक हर क्लैश स्क्वाड में भाई कितने जो है चार पांच स्टोर मिलेंगे आपको। एक store alpha, store beta, store Charlie, store delta और स्टोर मास्टेरियस। ये भाई ये सारे जो स्टोर्स हैं इसमें भाई तरह तरह के वीपन्स मिलने वाले हैं क्लैश स्क्वाड मैच में। तो भाई एक तो ये अच्छा हो गया। फिर नया मैप अवेलेबल होगा क्लैश स्क्वाड में, बरमूडा रीमास्टर जो मैप है ये भाई रैंक हो या फिर नॉर्मल सीएस मैच हो दोनों में अवेलेबल होगा। फिर उसके बाद एमवीपी डिस्प्ले जो है भाई, जैसे ही मैच हम जीतते हैं एमवीपी का शो होता है तो वो भाई दोनों टीमों में होगा। जो टीम हारेगी उसकी भी एमवीपी शो होगी और जो जीतेगी उसकी भी एमवीपी शो होगी। और भाई लोग क्लैश स्क्वाड में वीपन अटैचमेंट को सुधारा गया है। कितने बार होते हैं कि गन ले लेते हैं लेकिन उसे के अटैचमेंट भाई उसमें नहीं रहते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है भाई। अब बंदूक के साथ जो है अटैचमेंट जुड़े रहेंगे तो आराम से गन उठाओ, अटैचमेंट की चिंता नहीं रहेगी। फिर उसके बाद भाई आ रहा है डायनेमिक प्ले जोन। कभी कभी यार ऐसा होता है कि कुछ जो प्लेयर हैं उन्हें मालूम रहता है कि बीच में जोन है, आराम से जाके छुप जाते हैं, फाइट नहीं करते हैं। तो इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। हर बार जो है जोन जो है हल्का अलग होगा ताकि बंदे को पहले से मालूम ना चले कि भाई जोन जो है कहाँ पर है। फिर उसके बाद भाई बात करते हैं कैरेक्टर एंड पेट की। तो भाई कैरेक्टर्स में भाई बहुत भारी चेंजेस आया है, क्या ही बोलें, बहुत मतलब न्यू न्यू कैरेक्टर्स भी आए हैं। फिर जितने कैरेक्टर्स हैं उसके स्किल्स में भी चेंजेस आए हैं। तो भाई सबसे पहले तो जो जितने भी कैरेक्टर हैं उसके भाई जो मैक्स लेवल है वो आठ से घट के छः हो गए हैं। और कैरेक्टर इस लेवल को अपग्रेड करने के लिए भाई गोल्ड और डायमंड नहीं लगेंगे। वो भाई ये जो है बहुत बढ़िया अपडेट है। सबसे पहला बात तो भाई नया कैरेक्टर आने वाला है maro. ये जो भाई maro है, एक तो ये फैल्कनर है और ये क्या करेगा भाई, दूर दूर से इनेमी को भाई मारने में इसका जो है रेंज जो है मतलब ज़्यादा दिया हुआ है। डैमेज जो है भाई डिस्टेंस के साथ बढ़ेगा, जितना दूर से आप मारोगे उतना ज़्यादा डैमेज बढ़ेगा। पहले लेवल पे भाई फाइव परसेंट का डैमेज इंक्रीज है और उसके बाद सेकंड लेवल पे सेवन, थर्ड लेवल पे है टेन का, fourth level fourteen, fifth level nineteen और लास्ट मैक्स लेवल जो सिक्स है उसमें पच्चीस परसेंट का डैमेज होगा। और भाई जो भी इनेमी मार्क्ड हैं उसके डैमेज तो भाई और भी ज़्यादा बढ़ते जाएंगे, मतलब मैक्स लेवल थ्री पॉइंट फाइव परसेंट। अब एक एक करके भाई एक एक लेवल का बताऊंगा तब तो भाई वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। फिर उसके बाद xayne एक new character आया है भाई, इसका भी वही हाल है, मतलब एट्टी एच पी देगा फटाक से जब भी फाइट होगा। उसके बाद जो है ग्लूवल पे भाई डैमेज भी देगा, ग्लूवल पे भी डैमेज देगा और साथ में शील्ड पे भी डैमेज देगा, मतलब क्रोनो के टक्कर में एक बंदा आ गया भाई। और इसका जो भी मैक्स लेवल हो जाएगा वो हंड्रेड परसेंट डैमेज होगा। शुरू में तो जो पहला लेवल है वो है फोर्टी परसेंट का, धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते मैक्स लेवल में हंड्रेड परसेंट चला जाएगा और ग्लूवल शील्ड दोनों का डैमेज देगा। और इसके कूल डाउन भाई पहला में तो डेढ़ सौ सेकंड का कूल डाउन है पहला लेवल में और मैक्स लेवल में हंड्रेड सेकंड का, तो ये भाई बहुत बढ़िया है। और रहा बात क्रोनो का, तो भाई क्रोनो के स्किल जो है घटा दिए गए हैं, जो स्किल है सारे के सारे सेम है। जो 600 डैमेज लेता था शील्ड वो भी सही है, एकदम बिल्कुल बराबर है। रेडियस को बढ़ा दिया गया है, पहले जो दो था वो ढाई कर दिया गया है। और फोर ड्यूरेशन जो है भाई पहले नौ सेकंड था मैक्सिमम, नौ सेकंड तक शील्ड लगा रहता था, अब जो है नौ सेकंड से घटाकर आठ सेकंड कर दिया गया है। तो भाई चलो कुछ ज़्यादा अंतर नहीं है। और मूवमेंट स्पीड जो है तो भाई मैक्सिमम में तो पंद्रह परसेंट था, वो भी सेम नहीं, तीस परसेंट मैक्सिमम स्पीड था, उसका एकदम आधा कर दिया यार पंद्रह परसेंट। ये तो भाई पूरा मजाक हो गया। और जो टीममेट का टीममेट के मूवमेंट स्पीड भी बढ़ जा रहे थे भाई, उसको कर दिया है बिल्कुल रिमूव। और कूल डाउन में तो भाई बहुत भारी गिरावट आया है, जहां चालीस सेकंड था मैक्स, वहां पे हो गया है वन सेवेंटी सेकेंड। मतलब क्लैश स्क्वाड में ले जाने लायक नहीं है क्रोनो, नहीं तो भाई उतने में तो दो बार तीन बार मर के आ जाओगे, फिर उसके बाद चार्ज होगा ये। और रहा बात वुकोंग कैरेक्टर का, तो भाई इसके जो है पंद्रह सेकंड तक रहेगी इसकी घास वाली जो भी कैमोफ्लेज इफेक्ट है, और बंदूक जो भी फायर करोगे तो भाई कैमोफ्लेज का इफेक्ट हो जाएगा कैंसिल। और इसकी जो भाई कूल डाउन है तीन सौ से फर्स्ट लेवल पे तीन सौ है और मैक्स लेवल पे दो सौ सेकंड का कूल डाउन है, तो ज़्यादा कुछ अंतर इसमें आया नहीं है। फिर राफेल जो कैरेक्टर है, राफेल का भाई क्या ही बताएं, ये जो है डाउन सफ़र, जो भी इनेमीज भाई जिसको गोली लग चुकी है भाई डाउन है, उसमें जो है forty five percent faster H P उसकी घटेगी, तो एक तरह से ये अच्छा हो गया। डेड साइलेंट इसका नाम एक स्किल के नाम आया है जो कि इस न्यू अपडेट में आया हुआ है। फिर हयातो है, हयातो फायर ब्रांड, ओ भाई आर्ट ऑफ ब्लेड तो भाई इसका स्किल जो है वो अलग है। और भाई आगे से अगर डैमेज दिया जाए तो इसके जो डैमेज है थ्री पॉइंट फाइव परसेंट से भाई घटेगा। मतलब सामने अगर तुम हयातो कैरेक्टर लिए हो, सामने से अगर कोई तुम्हें मारता है तो साढ़े तीन परसेंट का डैमेज भाई आपको कम लगेगा। And for every ten percent, हाँ भाई दस परसेंट या गोली लगती, दस परसेंट डैमेज लगता है उसका जो है भाई साढ़े तीन परसेंट घट जाएगा। तो एक तरह से ये बहुत बढ़िया है। फिर नया कैरेक्टर की बात करते हैं, A one two four. A one two four का भाई ये तो बंदा जो है भाई ई पी को एच पी में बदलता है, तो इसके जो है भाई थोड़ा काउंट को बढ़ा दिया गया है। पहला जो लेवल है उसमें ट्वेंटी ई पी को एच पी में बदलेगा और मैक्स में सिक्सटी ई पी को एच पी में बदलेगा। और कन्वर्सन स्पीड जहाँ फाइव सेकंड था वहाँ पर घटा के एक सेकंड कम कर दिया गया है, फोर सेकंड कर दिया गया है। और भाई इसका कूल डाउन है वो भाई मतलब क्या ही बताऊँ, दस सेकेंड दस सेकंड में ये जो है कूल हो जाएगा, फिर से कैरेक्टर का स्किल यूज़ कर सकते हैं। तो भाई ये बहुत तगड़ा अपडेट है। फिर जो कैरेक्टर मीसा है, इसका जो ड्राइविंग स्पीड है भाई ये डायरेक्ट बढ़ गई है भाई, लगभग दुगुनी हो गई है। पहला लेवल पे पाँच परसेंट स्पीड रहेगा और उस मैक्स लेवल पे बीस परसेंट जो है इंक्रीज हो जाएगा ड्राइविंग स्पीड में। और जो भी भाई व्हीकल चला रहे हैं और उस पर किसी ने डैमेज दिया है तो भाई वो जो है घट जाएगी, तीस परसेंट से घट जाएगी मैक्स लेवल में, और कम में भाई पाँच परसेंट। माने पहला लेवल रहेगा तो पाँच परसेंट डैमेज घटेगा, लेकिन मैक्स लेवल में थर्टी परसेंट। और भाई जल्दी से ड्राइविंग करते समय इसको टारगेट नहीं लिया जा सकता मिसा करेक्टर को, तो ये भाई और भी बढ़िया। फिर नया करेक्टर नहीं है भाई, ओलिविया है जो कि पुराना करेक्टर है, इसका देखें ओ भाई मतलब ये ओलिविया अगर किसी को रिवाइव देता है तो जो भी भाई रिवाइव हुआ है ओलिविया कैरेक्टर से, उसको भाई एक्स्ट्रा जो है एचपी भी मिलेगा साथ में रिवाइव होते होते, जो कि पहला लेवल पे थर्टी एचपी मिलने वाला है और मैक्स लेवल पे सत्तर एचपी। ये जो है बहुत तगड़ा है। और मैक्सिम कैरेक्टर की बात करें तो भाई मेडिकेट और ये मेडिकेट और मशरूम खाना जो है जो है थोड़ा सा और फास्ट हो गया है। पहला लेवल पे पंद्रह परसेंट और मैक्स लेवल पे फोर्टी परसेंट, जो कि बहुत बढ़िया है। पहले मैक्स लेवल था भाई बारह परसेंट का। अब उसके बाद बात करते हैं बैटल रॉयल, मतलब क्लासिक मैचेस और रैंक मैचेस। तो भाई क्लासिक मैचेस में मतलब क्या ही बताए यार, play zone damage will no longer. एक वेंडिंग मशीन भाई आ चुका है यार। वेंडिंग मशीन जो भी स्टोर हम लोग ख़रीदते हैं वो मतलब हर जगह अवेलेबल रहेगा और साथ में भाई रिवाइवल पॉइंट्स भी अवेलेबल रहेंगे, तो कोई दिक्कत है नहीं। और रिवाइवल पॉइंट्स हर मैप में रहेंगे। पहले जो है सिर्फ बरमूडा में थे, लेकिन अब जो है हर मैप में मिलेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है, आराम से अपने टीममेट्स को रिवाइव कर सकते हैं। और ट्रेनिंग ग्राउंड में भाई बॉक्सिंग रिंग भी जो है अवेलेबल होगा और कुछ कुछ ऑप्टिमाइज़ किया गया है।
प्लेयर सोशल जोन में भाई एक दूसरे को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, जो भी अननोन बंदा है उससे वहीं पे फ्रेंड लिस्ट में अपने ऐड कर सकते हैं। साथ में जो है सोशल जोन के लिए जो भी वीपन है, जो भी बंदूक हम चलाते हैं, उसकी जो है जोन मतलब साउंड जो है वो थोड़ा सा कम कर दिया गया है। और कॉम्बैट जोन में भाई बैटल के जो भी रैंकिंग्स है, जो भी मतलब डिटेल्स है, वो सारे जो है दे देंगे। तो अब भाई वीपन्स की बात करते हैं तो भाई नया वीपन कॉर्ड जो है, जो कि लॉन्ग मशीन गन है, ये भाई नया इंट्रोड्यूस हुआ है free fire द्वारा। इसकी बेस्ट डैमेज है भाई थर्टी फाइव की, देख सकते हैं भाई कैसा लग रहा है new weapon kord. Base damage है फोर थर्टी फाइव की, रेट ऑफ फायर है जीरो पॉइंट टू वन और मैगजीन मतलब एक बार में भाई अस्सी गोली छोड़ेगा। और इसमें जो है पहले से स्कोप जो है अटैच किया रहेगा। और एक तो भाई और भी नया मोड आया मशीन गन मोड, उससे मैं आगे चल के बताता हूँ। अभी उससे पहले हम बात कर लेते हैं फैमास का। फैमास का जो है भाई थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट आया हुआ है। इसके जो बेस्ट डैमेज पहले भाई अट्ठाईस थी, अब वो तीस हो गई है। और मिनिमम डैमेज जो है पहले ग्यारह थी, उससे बढ़ के बारह हो गई है। कुछ ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं है, फिर भी ठीक ठाक है। बर्स्ट स्पीड को भाई बढ़ा दिया गया है ग्यारह परसेंट और साथ में रिक्वायर्ड बिल्डअप को भी बढ़ा दिया गया है, ट्वेंटी परसेंट कर दिया गया है। और यूएमपी की बात करें तो यूएमपी में भी भाई थोड़ा बहुत इंप्रूवमेंट आई है। इसकी बेस डैमेज पहले चौबीस थी, उससे बढ़ाकर अब कर दिया गया है पच्चीस। रेट ऑफ फायर को फाइव परसेंट से घटा दिया गया है, जो कि भाई नहीं करना चाहिए था। और शॉट जो है भाई एक्यूरेसी जो है पच्चीस परसेंट बढ़ा दिया गया है। मूविंग एक्यूरेसी है थर्टीन परसेंट। और भाई दौड़ते दौड़ते अगर मतलब दौड़ते तो नहीं, लेकिन अगर मूवमेंट करते हुए अगर शूटिंग करेंगे तो इक्कीस परसेंट भाई मूवमेंट स्पीड रहेगा, जो कि बहुत बढ़िया किया है। एफ एफ नाइफ का भाई जो है अस्सी का डैमेज लगता है, वो तो मालूम है ही। जो भी बंदे डाउन होंगे उसके जो है अस्सी का डैमेज लगेगा। और फिर मैग सेवन की बात करें तो भाई मैग सेवन में बहुत अपडेट आई है, एक्यूरेसी बढ़ा दी गई है मैग सेवन की, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी। आठ परसेंट एक्यूरेसी बढ़ा दी गई है। और मूव करते करते फाइट करने में भाई चार परसेंट की एक्यूरेसी बढ़ा गई है। लेकिन जो रिकॉइल है भाई फोर्टीन परसेंट माइनस कर दिया गया है, जो कि ये सही नहीं है। और वेक्टर भाई सबसे बढ़िया बात, वेक्टर से सारे बंदे हैं परेशान। क्लैश स्क्वाड के मैच में भाई डबल वेक्टर जो है सबसे खतरनाक गन है, जिसके भाई हेडशॉट जो है पहले पाँच सौ पचास परसेंट का लगता था, वहाँ से चार सौ परसेंट कर दिया गया है, डायरेक्ट घटा दिया गया है। ऊपर से रेंज भी घटाया गया है दस परसेंट से, और साथ में रिकॉइल जो है वो दस परसेंट रिकॉइल बढ़ाया गया है। और मैक्स रिकॉइल तो भाई फिफ्टी परसेंट, रिलोड स्पीड को भाई माइनस कर दिया गया है ट्वेंटी फाइव परसेंट से। एक तरह से बहुत बढ़िया है, रिकॉइल करने करने में भाई बंदे जो है मार सकते हैं।
और मैगजीन का जो भाई साइज़ है वो भाई घटाकर 25 परसेंट कर दिया, सॉरी 25 कर दिया गया है, पहले था 30। तो भाई थोड़ा बहुत राहत मिलेगा डबल वेक्टर से। और एम एट टू बी के भाई जो है क्वालिटी को हल्का सा लो कर दिया गया है भाई, क्योंकि जो व्हीकल्स और डैमेज ग्लोबल में जो भी लगते हैं पहले हंड्रेड वन के लगते थे, मतलब हंड्रेड, अब उसको घटा के जीरो पॉइंट सिक्स कर दिया गया है। और जो भी ग्लूवल के पीछे बंदे हैं उनको जीरो पॉइंट एट परसेंट का डैमेज लगता था, जीरो पॉइंट एट परसेंट नहीं मतलब समझिए अस्सी परसेंट का डैमेज लगता था, तो वो जो है जीरो पॉइंट सिक्स मतलब सिक्सटी परसेंट डैमेज आ गया है। और फिर एम वन फोर जो है बहुत तगड़ा बंदूक है भाई, ए आर है, लेकिन उसका जो उतना खास लगता नहीं है, इस वजह से उसके जो मिनिमम डैमेज है वो पच्चीस से बढ़ा के तीस कर दिया गया है, जो कि एक तरह से एम वन फोर का जो भी ख़तरनाक जो है थोड़ा और ख़तरनाक लगेगा और शूट करने में भी आएगा मज़ा। और रहा बात फ्लैश बैंक की, तो भाई फ्लैश बैंक को अब आप कुक करके फेंक सकते हैं और इसके ड्यूरेशन को भाई घटा दिया है, आठ से आठ सेकंड से घटा के टू पॉइंट टू सेकंड कर दिया है। स्मोक ग्रेड नाइट जो है इसके जो है भाई स्पीड को बढ़ा दिया है। जैसा हम लोग स्मोक ग्रेनाइट फेंकते हैं थोड़ा सा टाइम लगता है मतलब स्मोक निकलने में, लेकिन अब जो है उसे जो है बढ़ा दिया है, मतलब थोड़ा जल्दी से स्मोक फैलेगा। थोड़ा थ्रो का डिस्टेंस जो है इंक्रीज कर दिया है, मतलब ज़्यादा दूर तक फेंक सकते हैं। और भाई बैटल रॉयल मोड में भी अवेलेबल है, एयर ड्रॉप्स के थ्रू मिलेगा ये हमें। और भाई एक नया मोड आया है जो कि मशीन गन मोड, इसी की मैं बात कर रहा था भाई। देखते हैं मशीन गन जो है, एक तो भाई चलाने में भाई थोड़ा सा जो है बंदे पे या तो शॉट लगता नहीं है, फिर इधर उधर रेट ऑफ फायर भी कम रहता है। तो भाई नया जो है मतलब ये मोड आ गया है, मतलब बैठे बैठ के अगर फायर करते हो मशीन गन या फिर शो कर, तो भाई बहुत कुछ फ़ायदे होने वाला है। अगर एम सिक्सटी उस टाइम यूज़ कर रहे हो तो भाई रेट ऑफ फायर अट्ठाईस परसेंट बढ़ जाएगा, जो कि बहुत बढ़िया है। और एम टू फोर नाइन अगर यूज़ कर रहे हो तो भाई पाँच का डैमेज एक्स्ट्रा लगेगा, मतलब डैमेज जो है पाँच बढ़ जाएगा। और भाई जो न्यू बंदूक है kord long machine gun, भाई इसको यूज़ करते हो तो या एक तो पहला बात तो भाई पाँच परसेंट का रेट ऑफ फायर भी बढ़ेगा और साथ में एक साथ तीन तीन गोलियाँ जाएगी, तो भाई वो बहुत अच्छा हो जाएगा। अब रही बात भाई अब सिस्टम की बात करते हैं, सिस्टम में क्या अपडेट आया तो भाई लोड आउट मेनू को भाई बहुत चेंज कर दिया, बहुत ही प्रोफेशनल दिख रहा है लोड आउट मेनू, मतलब मज़ा आने वाला है। और जो हीरोइक का एम्बलम है भाई ये जो है न्यू लाया है, जो कि मालूम चलेगा हर रैंक हर सीजन में हर रैंक किस किस रैंक पे आए हो, तो एक तरह से सही रहेगा। और कुछ कुछ भाई ऑप्टिमाइजेशन भी किया गया है गेम में, जो भी जैसे प्लेयर हैं वो दूसरे को अगर एक्सपेक्टेड कर रहे हैं तो उसके एक्टिव स्किल भी देख सकते हैं। फिर जो है मिनी मैप का डिस्प्ले को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ किया है और साथ में फिर प्लेयर जो है आराम से जो भी मतलब जैसे किसी को एक्सपेक्टेड कर रहे हैं तो भाई उसको प्रायोरिटाइज कर सकते हैं कि हाँ ये बंदा अलाइव है तो मेरे को इसी को देखना है।
और भाई डैमेज डिस्प्ले को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ कर दिया गया है। बग जो है बहुत सारे बग रहते हैं तो भाई बग को क्लियर किया गया है। जैसे जो फायर फेक डैमेज चल रहा था उसको भाई क्लियर किया गया है। साथ में टीम लॉबी में भाई रैंक इंटरफेस भी दिखाई जाएगा। एच यू डी मेनू में भाई ऑप्टिमाइज़ किया गया है, अच्छे से भाई एच यू डी सेटिंग हो जाए वो अच्छा रहेगा। और भाई वर्ल्ड चैट में भी भाई हम रिपोर्ट कर सकते हैं, अगर कोई भी इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर या फिर गाली दे रहा है फिर कुछ भी कर रहा है तो हम जो है वर्ल्ड चैट में ही प्लेयर को रिमोट कर सकते हैं। और साथ में जो इमोट है, pet emote, but prone ping और लेजेंडरी कॉस्ट्यूम बटन, ये सारे जो है एच यू डी मेनू से भाई हाइड कर दिया गया है। तो एक तरह से भाई ये सारा जो है free fire का अपडेट आया हुआ है और ये मेंटेनेंस अभी चल रहा है। शाम को जो है पाँच चालीस तक दिखा रहा है कि भाई अपडेट मतलब मेंटेनेंस रहने वाला है, लेकिन भाई हमेशा जो है थोड़ा सा लेट कर ही देता है, तो इस बार भी थोड़ा सा लेट होगा। तो भाई लोग इतना सारे डिटेल जो है मैंने आपके साथ शेयर किया है। फटाफट चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करो और मिलते हैं भाई अब नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.
मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।